नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। फरियादी ने बोला, थानेदार ने केस नहीं लिया, CM Nitish ने बोला लगाओ फोन। शिक्षा विभाग से जुड़े हजारों कोर्ट केस का जल्द हो सकेगा निपटारा। Sultanganj station पर ठहरने वाली ट्रेनों को लेकर railway ने जारी किया शेड्यूल। पहली बार वोकेशनल छात्रों को मैट्रिक परीक्षा में मौका। सौरव गांगुली ने बताया world cup 2023 में कौन होगा भारतीय टीम के लिए फायदेमंद। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar शिक्षा सेवा के एक सौ इक्यावन अधिकारियों को अतिरिक्त प्रभार। शिक्षा विभाग के द्वारा Bihar शिक्षा सेवा के एक सौ इक्यावन पदाधिकारियों को प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी, विद्यालय अवर निरीक्षक के रूप में अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई है। वैसे जिला कार्यक्रम पदाधिकारी, कार्यक्रम पदाधिकारी जिन्हें मूल पदस्थापन जिले से दूसरे जिले में पदस्थापित किया गया है, उन्हें जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से आवंटित कार्यों के अतिरिक्त जिला स्तर से कार्य आवंटित किए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह प्रतिनियुक्ति स्कूलों की मॉनिटरिंग के लिए कार्यकारी व्यवस्था के तहत प्रशासनिक दृष्टिकोण से की गई है। इस तरह Bihar शिक्षा सेवा के पदाधिकारियों को स्कूल में चल रही मॉनिटरिंग के लिए अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई है। इन संबंधित पदाधिकारियों को हर दिन कम से कम दस स्कूलों का निरीक्षण करना है। मालूम हो कि यह प्रतिनियुक्ति आदेश एक साल के लिए प्रभावी होगा। फरियादी ने बोला, थानेदार ने केस नहीं लिया, CM Nitish ने बोला लगाओ फोन। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा जनता दरबार आयोजित किया गया, जिसमें बांका से एक फरियादी अपनी शिकायत लेकर पहुंचा था। फरियादी ने CM Nitish से मुलाकात कर अपनी शिकायत बताते हुए कहा कि एक उमेश प्रसाद नाम का व्यक्ति है, उसके साथ चार पांच लोग और भी हैं। जमीन को लेकर हुए विवाद में वो लोग आए, गाली गलौज करने लगे, दारू पीकर आए थे, उन पर पिस्तौल तान दी और कहने लगे कि बम से उड़ा देंगे, जान से मार देंगे। जब इसकी शिकायत करने के लिए थाने में गया तो केस नहीं लिया गया। थानेदार ने उमेश प्रसाद से दस हजार रुपए लेकर गाली गलौज करने के बाद मुझे भगा दिया, जिस पर CM Nitish के द्वारा कहा गया कि जरा देख लीजिए, बांका से आए एक व्यक्ति आया है, चंद्र नारायण, केस के लिए थाने गया था लेकिन थाना केस नहीं ले रहा है। इसकी पूरी बात सुन लीजिए और जल्द से जल्द एक्शन लीजिए। Sonu Sood कल आ सकते हैं Bihar. बॉलीवुड एक्टर sonu sood आए दिन अपने कामों को लेकर चर्चा में बने रहते हैं। बता दें कि अब वो एक बार फिर Bihar आने वाले हैं। इस बात की जानकारी उन्होंने खुद अपने फेसबुक पर लिख कर दी है। उन्होंने कहा कि लगता है लिट्टी चोखा खाने का समय आ गया, क्या कहते हो Bihar, मिलता हूं कल पटना में। बता दें कि sonu sood के इस पोस्ट से अब ऐसी उम्मीद की जाने लगी है कि वह कल Bihar की राजधानी पटना आ सकते हैं। मालूम हो कि वह इससे पहले भी पटना आ चुके हैं। इसके साथ उन्होंने Bihar के लोगों के लिए कई कुछ ऐसे काम भी किए हैं जो काबिले तारीफ है। वहीं अब एक बार फिर से वे कल यानी कि 4 july को Bihar की राजधानी पटना आने वाले हैं। हालांकि इस दौरान उन्होंने यह जानकारी नहीं दी कि वह किस काम को लेकर पटना आ रहे हैं। शिक्षा विभाग से जुड़े हजारों कोर्ट केस का जल्द हो सकेगा निपटारा। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षा विभाग सचिवालय में लीगल क्लर्कों की नियुक्ति की जाएगी। हालांकि कितने क्लर्क की नियुक्ति की जाएगी इस बारे में विभाग की ओर से अब तक कोई जानकारी नहीं दी गई है। बता दें कि विभाग की ओर से लीगल क्लर्कों की नियुक्ति करने का फैसला हजारों कोर्ट केस लंबित होने के कारण लिया गया है।
आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शिक्षा विभाग सचिवालय में होने वाले लीगल क्लर्कों की नियुक्ति संविदा के आधार पर की जाएगी। मालूम हो कि इसके लिए साक्षात्कार की प्रक्रिया करीब करीब पूरी हो चुकी है। वहीं साक्षात्कार के बाद कितने क्लर्कों का चयन किया गया है उसको लेकर अब तक कोई जानकारी नहीं मिली है। मिली जानकारी के अनुसार अब तक तेरह हजार से अधिक केस लंबित हैं। Bihar में डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियां रद्द। राज्य में संभावित बाढ़ को देखते हुए Bihar सरकार के द्वारा बाढ़ग्रस्त इलाकों में तैनात सभी डॉक्टरों और स्वास्थ्य कर्मियों की छुट्टियों को रद्द कर दिया गया है। बता दें कि इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। वहीं जिन डॉक्टरों के द्वारा सरकार के इस आदेश का पालन नहीं किया जाएगा उन पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। बता दें कि इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की तरफ से सभी कमिश्नर, सभी डीएम और सिविल सर्जनों को पत्र भेजकर कहा गया है कि बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में तैनात किसी भी चिकित्सा पदाधिकारी कर्मचारी को बाढ़ के समय छुट्टी नहीं दी जाए। वहीं वैसे स्वास्थ्यकर्मी जिन्हें छुट्टी लेना बहुत जरूरी है तो वह सिविल सर्जन की अनुशंसा के बाद डीएम की छुट्टी से अनुमति लेनी होगी। Sultanganj station पर ठहरने वाली ट्रेनों को लेकर Railway ने जारी किया शेड्यूल। कल यानी कि 4 july से Shrawani mela की शुरुआत हो रही है। ऐसे में Railway के द्वारा अपनी कमर कस ली गई है। बता दें कि Railway की ओर से ट्रेनों का ठहराव को लेकर भी खास इंतजाम किया गया है ताकि कांवड़ियों को सहूलियत मिल सके। मालूम हो कि Railway की ओर से समय सारणी भी जारी कर दिए गए हैं, जिनमें गाड़ी संख्या एक दो दो पाँच तीन यशवंतपुर भागलपुर अंग एक्सप्रेस सोमवार को सुबह आठ पच्चीस बजे Sultanganj में रुकेगी। वहीं एक दो दो पाँच चार भागलपुर यशवंतपुर अंग एक्सप्रेस बुधवार को दोपहर दो पंद्रह बजे Sultanganj में रुकेगी। एक तीन चार दो तीन भागलपुर अजमेर एक्सप्रेस गुरुवार को दोपहर एक तिरालीस बजे Sultanganj पहुंचेगी। एक तीन चार दो चार अजमेर भागलपुर एक्सप्रेस रविवार को दोपहर दो आठ बजे Sultanganj पहुंचेगी। एक तीन चार दो नौ मालदा टाउन आनंद विहार एक्सप्रेस शुक्रवार को दोपहर एक सोलह बजे Sultanganj पहुंचेगी। एक तीन चार तीन शून्य आनंद विहार मालदा टाउन एक्सप्रेस रविवार को शाम छह ग्यारह बजे पहुंचेगी। एक पाँच छह एक नौ गया कामाख्या एक्सप्रेस मंगलवार को शाम पाँच तिरपन बजे पहुंचेगी। एक पाँच छह दो शून्य कामाख्या गया एक्सप्रेस मंगलवार को सोमवार देर रात बारह अठारह बजे पहुंचेगी। एक पाँच छह दो पाँच देवघर अगरतला एक्सप्रेस सोमवार देर रात ग्यारह तीन बजे Sultanganj station पहुंचेगी और एक पाँच छह दो छह अगरतला देवघर एक्सप्रेस सोमवार को सुबह में दो छह बजे पहुंचेगी। पंद्रह साल पुरानी गाड़ियों को स्क्रैप करने के लिए इन जिलों में खुलेंगे स्क्रैपिंग सेंटर। वायु प्रदूषण और सड़क दुर्घटनाओं पर नियंत्रण पाया जा सके, इसके लिए राज्य में वे सभी सरकारी एवं व्यावसायिक गाड़ियां जो 15 साल पुरानी हैं उन्हें स्क्रैप में तब्दील करने की प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें कि पहले चरण के तहत राज्य में 5 लाख से अधिक गाड़ियों को नष्ट किया जाएगा। मालूम हो कि राज्य के 13 जिलों में 18 स्क्रैपिंग सेंटर खोले जाएंगे, जिनमें Bihar की राजधानी पटना समेत वैशाली, हाजीपुर, सिवान, बांका, भागलपुर, दरभंगा, पूर्णिया, गोपालगंज, कटिहार, समस्तीपुर, मधुबनी, सहरसा व मधेपुरा शामिल है, जहां स्क्रैपिंग सेंटर खोले जाने हैं। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार अगस्त में स्क्रैप का काम शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए परिवहन विभाग के द्वारा सभी विभागों को 15 साल से अधिक पुराने वाहनों को स्क्रैप करने के लिए निबंधन प्राधिकार के पास आवेदन देने के लिए पत्र भेजा है।
Shrawani mela में सुरक्षा को लेकर यह है तैयारी। 4 जुलाई को होने वाले Shrawani mela के उद्घाटन को लेकर तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। Sultanganj में लाखों की संख्या में भगवान शिव के भक्तों का जुटान देखने को मिलेगा। ऐसे में उनकी सुरक्षा बनाए रखने को लेकर इंतजाम पूरे पुख्ता तरीके से किए गए हैं। प्रशासन भक्तों की सुरक्षा को लेकर पूरी तरह से तैयार है। भागलपुर अंतर्गत मेला के क्षेत्र में हजार की संख्या में जवानों और पुलिस पदाधिकारियों की तैनाती देखने को मिलेगी। इसके अलावा बांका और मुंगेर में भी भारी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती की जाएगी। बता दें कि 900 जवानों को मेला क्षेत्र में तैनात किया जाएगा और साथ ही 70 पुलिस पदाधिकारी भी यहां मौजूद रहेंगे। इसके अलावा कांवड़ियों को शिकायत दर्ज करवाने के लिए सात अस्थायी थाना भी तैयार किए गए हैं। मेला क्षेत्र में बाइक, पैदल और फोर व्हीलर से गश्ती रखी जाएगी। समर कैंप में इतने बच्चों ने सीखी गणित व भाषा। राज्य भर में स्कूल की गर्मियों की छुट्टी के दौरान 1 से 30 जून तक कक्षा 1 से 7 तक के बच्चों के लिए समर कैंप का आयोजन किया गया था, जिसमें राज्य के कुल ग्यारह लाख अट्ठासी हजार बच्चों के द्वारा गणित और भाषा सीखी गई। वहीं अब ये बच्चे अपनी कक्षा के दूसरे बच्चों को भी सिखाएंगे। बता दें कि सभी जिलों से संबंधित रिपोर्ट Bihar शिक्षा परियोजना को प्राप्त हो गई है। इसके साथ ही जिलों से यह भी तलब की गई है कि समर कैंप से पहले और बाद में बच्चों के उक्त दोनों विषयों में समझदारी में क्या फर्क आया है। मालूम हो कि बच्चों को गणित और भाषा सिखाने के लिए राज्य में बहत्तर हजार नब्बे केंद्रों पर समर कैंप का आयोजन किया गया था, जिसमें सबसे अधिक राज्य के जिन जिलों के बच्चों ने भाग लिया है उनमें सबसे पहले नंबर पर अंठानवे हजार नौ सौ पच्चीस बच्चों के साथ गया है। वहीं दूसरे नंबर पर पैंसठ हजार दो सौ बासठ बच्चों के साथ कटिहार, तीसरे नंबर पर तिरसठ हजार तीन सौ छिहत्तर बच्चों के साथ पश्चिम चंपारण है। सोन नदी में फंसे 28 में से 8 ट्रक को किया गया रेस्क्यू। बड़े जलस्तर से सोन नदी में फंसे 28 ट्रकों में से चौथे दिन बड़े ही मुश्किल से 8 ट्रकों को बाहर निकाला गया है, लेकिन अन्य 20 ट्रकों को पानी की धार की वजह से निकालने में काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बता दें कि इन ट्रकों को निकालने में पोकलेन, हाइड्रा, जेसीबी मशीनों को लगाया गया है, लेकिन वे पानी के तेज बहाव होने के कारण रास्ता बनाने में सफल नहीं हो पा रहे हैं। पानी की तेज बहाव के कारण बालू भरी बोरियां टिक नहीं पा रही। बता दें कि अगर नदी के जलस्तर में और बढ़ोतरी होती है तो ट्रकों के डूबने की भी आशंका है। मालूम हो कि सोन नदी में कुल 30 ट्रकें फंसी थी, जिनमें से 2 ट्रकें पहले ही नदी में डूब चुकी हैं। दस्त से बचाव के लिए अब इस दिन तक खिलाई जाएगी बच्चों को जिंक की गोली। राज्य में डायरिया के कारण होने वाले मृत्यु दर को शून्य किया जा सके, इसके लिए राज्य में दस्त नियंत्रण पखवाड़े का आयोजन किया गया था, जो कि 1 से 30 जून तक चला था। वहीं अब राज्य के 26 जिलों में इसकी अवधि में विस्तार कर दिया गया है। बता दें कि अब 15 जुलाई तक दस्त से बचाव के लिए बच्चों को जिंक की गोली खिलाई जाएगी और प्रत्येक बच्चे को एक एक पैकेट ORS दिया जाएगा। इसको लेकर राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक संजय कुमार सिंह के द्वारा प्रदेश के 26 जिलों के सिविल सर्जन को पत्र भेजा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार पूरे विश्व में 5 लाख से ज्यादा बच्चों की मौत केवल डायरिया से होती है। वहीं centre for disease control and prevention के अनुसार विश्व में प्रत्येक 9 बच्चों में एक की मौत डायरिया से हो जाती है। इसी को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक साल दस्त नियंत्रण पखवाड़ा मनाया जाता है।
पहली बार वोकेशनल छात्रों को मैट्रिक परीक्षा में मौका। Bihar बोर्ड पहली बार नौवीं में नियमित विषयों के अलावा वोकेशनल कोर्स लेने वाले छात्रों का भी रजिस्ट्रेशन करा रहा है। वर्ष 2024 और 2025 की मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में वोकेशनल कोर्स वाले छात्र छात्राएं शामिल होंगे। बता दें कि इन वोकेशनल कोर्स में सिक्योरिटी, रिटेल, टूरिज्म, ऑटोमोबाइल और ब्यूटी एंड वेलनेस के कोर्स शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक Bihar बोर्ड की ओर से ग्यारहवीं और बारहवीं में ही वोकेशनल कोर्स की परीक्षा ली जाती थी। मालूम हो कि राज्य में इक्यासी स्कूल ऐसे हैं जिसमें Bihar शिक्षा परियोजना परिषद के द्वारा वोकेशनल कोर्स की शुरुआत की गई है। बता दें कि पहली बार होगा जब मैट्रिक परीक्षा में वर्ष 2024 में मूल विषयों के अतिरिक्त वोकेशनल कोर्स भी शामिल किए जा रहे हैं। छात्रों का प्रवेश पत्र भी बोर्ड की ओर से ही जारी किया जाएगा। वहीं परीक्षा के बाद उसका रिजल्ट भी बोर्ड की ओर से जारी किया जाएगा। इस वजह से टली विपक्षी दलों की दूसरी बैठक। 11 अगस्त को बेंगलुरु में होने वाले विपक्षी दलों की दूसरी बैठक टल गई है। बता दें कि इस बारे में जदयू प्रवक्ता केसी त्यागी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस बैठक को इसलिए टाला गया है क्योंकि 20 जुलाई से 11 अगस्त तक संसद का मानसून सत्र होना है। ऐसे में नेताओं की उपलब्धता पर परेशानी हो रही है। उन्होंने कहा कि इन कारणों की वजह से ही अब संसद सत्र के बाद ही विपक्षी दलों की दूसरी बैठक आयोजित की जाएगी, जिसमें देश भर के पंद्रह राजनीतिक पार्टियां हिस्सा लेंगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पहले यह बैठक शिमला में होने वाली थी, लेकिन फिर स्थान को बदलकर बेंगलुरु कर दिया गया था। वहीं अब संसद सत्र के कारण बैठक को टाल दिया गया है। सौरव गांगुली ने बताया world cup 2023 में कौन होगा भारतीय टीम के लिए फायदेमंद। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के द्वारा स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए बताया गया कि भारत के पास कुलदीप यादव और रवि बिश्नोई है, लेकिन भारतीय टीम के लिए युजवेंद्र चहल फायदेमंद साबित हो सकते हैं। उन्होंने कहा कि रवि बिश्नोई और कुलदीप यादव वहां हैं, लेकिन युजवेंद्र चहल बड़े टूर्नामेंट्स में नहीं खेलते दिखते हैं। युजवेंद्र चहल छोटे प्रारूप में निरंतर बेहतर प्रदर्शन करते रहे हैं, चाहे बीस ओवर की बात हो या फिर पचास ओवर प्रारूप, उन पर नजरें रखना जरूरी है। जब आप ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या दक्षिण अफ्रीका में खेले तो रिस्ट स्पिनर्स इन परिस्थितियों में फर्क पैदा करता है। 2011 में पीयूष चावला था जो बेहतर गेंदबाजी कर रहे थे। जब हम 2007 में दक्षिण अफ्रीका गए थे तो वहां तेज गेंदबाजों के साथ रिस्ट स्पिनर्स ने अच्छा प्रदर्शन किया था। हरभजन सिंह उस टीम में थे। मेरा मानना है कि भारतीय परिस्थितियों में रिस्ट स्पिनर का होना महत्वपूर्ण है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पांच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है के के सिन्हा, वैद्यनाथ ठाकुर, अनवर करीम खान, नुनू गोलू कुमार, अंकित कुमार, चंदेश्वर सिंह, बाबूलाल मरांडी, मुटुर रंगीला, मोहम्मद सकीर हुसैन, पी के पासवान, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, रविशंकर, अर्जुन राम, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार CM Nitish के द्वारा जनता दरबार लगाना Bihar के लोगों के लिए कितना फायदेमंद साबित हो रहा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।